अस्सलाम वालेकुम hi friends welcome to my channel Aayat creative vlogs. आज हम बनाने वाले हैं Street style pakoda. ये रेसिपी बहुत ही आसानी और बहुत ही सिंपल रेसिपी है और ये ये मौसम में तो ज़रूर खाना ही पड़ता है। कुछ लोगों को खाने की ख्वाहिश होती है, सो वैसे ही मुझे भी ख्वाहिश हो रही है कभी कभी खाने की। सो बारिश हो रही है, सो इस मौसम में इसी pakodi बनाने के खाने का मन कर रहा था। तो इस रेसिपी को शुरू करते हैं। जो भी इंग्रेडिएंट्स मैं बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो करते जाइए। और ये रेसिपी है नरम, जो बोलते हैं Street style नरम पकौड़े है। सो आप भी रेसिपी को ट्राई करिए और स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो करते जाइए। इसके लिए यहाँ पे मैं एक मिक्सिंग बाउल ले ली हूँ और इसके अंदर डाल रही हूँ एक कप भर के प्याज। ये finely chop करके रख ली थी बारीक बारीक। और इसके अंदर डाल देंगे दो से तीन हरी मिर्ची, इसे भी मैं फाइनली बारीक बारीक कट करके डाल रही हूँ। और एक टेबलस्पून भर के कोतमीर यानी coriander leaf और एक टेबलस्पून टीस्पून भर के curry leaves, इसे मैं बारीक बारीक चॉप करके डाल रही हूँ। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लीजिए। यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून भर के नमक डाल रही हूँ, अगर आप चाहे तो आपके टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। और हाफ टेबल स्पून भर के हल्दी का पाउडर यानी turmeric powder. और इसके अंदर डाल देते हैं वन बाई फोर टी स्पून भर के ginger garlic paste यानी अदरक लहसुन का पेस्ट है। और इसी के अंदर डाल देंगे one by four teaspoon cumin seeds यानी ज़ीरा। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते जाइए, क्योंकि पहले आटा डालने से पहले ज़रूर आप इसे मिक्स करिए ताकि इसका जो भी वाटर कंसिस्टेंसी है आटे में अच्छे से टेस्ट फ्लेवर आएगा। सो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, जैसे मैं बता रही हूँ वीडियो में वैसे आप सेम इसी तरह से मिक्स कर दीजिए। देखिए इसमें थोड़ा सा पानी निकल आ चुका है। और इसी के अंदर डाल लेते हैं बेसन का आटा। सो यहाँ पे मैं जो कप से मैं मेजर करके ले ली हूँ प्याज वन कप, सेम वही कप से वन कप भर के बेसन का आटा ले रही हूँ। और यहाँ पे pinch of soda, ये खाने का सोडा है, और pinch of soda डाल लेंगे। डालने के बाद में इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। पहले आप बिना पानी डाले ही मिक्स करना है, बिना पानी डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि इसमें जो भी प्याज का पानी है इस आटे के अंदर अच्छे से फ्लेवर आ चुके हैं। तब तक इसे ऐसे मिक्स करते जाइए, कम से कम तीन से चार मिनट तक मिक्स करते जाइए। देखिए आपको दिख रहा ही होगा वीडियो में जो भी मैं बता रही हूँ, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सो इसका जो भी कंसिस्टेंसी का पानी है प्याज में इस आटे के अंदर अच्छे से मिक्स हो रहा है। सो इसके बाद में यहाँ पे हम डाल लेते हैं पानी। यहाँ पे पानी भी सेम कप से डालना है, जो कप से मैं ऑयल सॉरी जो कप से मैं ऑनियन और बेसन का आटा ली थी। सेम वही कप से मैं यहाँ पे सेम 1 कप भर के पानी, इसे थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक ही बार पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे इसे मिक्स करते जाइए। जैसे आपको दिखाई दे रहा ही होगा वीडियो में, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे इसी कंसिस्टेंसी में बनना चाहिए। देखिए यहाँ पे एक स्मूथ कंसिस्टेंसी बन गया। ये कंसिस्टेंसी इतना बनना है कि ज़्यादा थिक ना हो, ज़्यादा थिन ना हो, यानी ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए आटा, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके रख लेना है। नेक्स्ट प्रोसीजर के लिए यहाँ पे मैं तेल को ऑलरेडी गर्म करके रख ली हूँ। ये तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना है, ज़्यादा कम भी नहीं गर्म होना है, मीडियम गर्म होना है। इसके बाद में जो भी आटा मिक्स करके रख लिए थे बैटर, उसे इसे थोड़ा थोड़ा करके डाल लेना है। आप ध्यान रखिए कि फ्लेम को मीडियम पे रखिए, हाई पे ना रखिए, क्योंकि मीडियम रखना है। क्योंकि अगर आप फ्लेम को अगर हाई पे रख देंगे तो बाहर से क्रिस्पी दिखेगा और जल्दी से गोल्डन ब्राउन कलर में टर्न हो जाएगा, लेकिन अंदर नहीं पकेगा। सो आप ध्यान में रखिए कि फ्लेम को मीडियम रख लीजिए। मीडियम रखने के बाद में लास्ट 2 मिनट आप देखिए इसका कलर गोल्ड येलो इश्टू गोल्डन ब्राउन होने तक आप मीडियम पे रख लीजिए। गोल्डन ब्राउन होने के बाद में आप इसे हाई पे रख दीजिए 2 मिनट तक। बस इतना ही है। इसका जो भी जाली से मैं इसका जो भी ऑयल एक्सेस ऑयल है इस तरह से एक दो से एक मिनट के लिए रख दूंगी और इसे मैं एक बॉल में डाल रही हूँ। बस इतना ही है। सिंपल और आसानी से Street style पकौड़ा बन चुका है। आप भी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और मुझे स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो करते जाइए। जो भी इंग्रेडिएंट्स है मैं आपको कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता दूंगी, वहाँ पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको कोई भी रेसिपी चाहिए तो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं कोशिश करूँगी कि आपको वो रेसिपी अपलोड करने के लिए। और अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए मुझे सपोर्ट कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।